तो कैसे हैं आप लोग उमीद करता हूँ आप बहुत ही अच्छे होगे तो दोस्तों आज हिंदी के लेक्चर 3 में हम समास पढ़ेंगे तो दोस्तों आज तक आपके जो मन में समास को लेकर डर बना हुआ है कि समास एक बहुत ही केड़ा चेप्टर है इससे कोश्चन आता है तो आज के बाद यह लेक्चर आपने अगर जो कर लिया तो आपका समास का डर बिलकुल खतम हो जाएगा आपके मन से», जैसे जैसे लेक्चर को हम समापती की और लेके चलेंगे वैसे ही वैसे आपका मन का डर भी भी खतम हो जाएगा तो दोस्तों अगर जो अभी तक आपने इस्टडी करके चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले नीचे जाके चैनल को सब्सक्राइब करें और पास वाले बैल आइकन को भी प्रेस करें क्यूंकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपके प पूरा करें मैं और मेरी टीम इस्टेडी करकी पूरी टीम आपके लिए हर तरीके से हर संभव प्रियास करें कि आपको एक अच्छर कंटेंट प्रोवाइड कराया जाए और आपकी तयारी को बहतर रूप दिया जाए जिससे की अपकी बार यूपी पुलिस की वर्दी आप छोटे से वर्द में पांके की समास की डेfryिशन जो है वूह है किसी पी सब्द का संचिती कर णा क्दो खींद ऑजाना किसी सब्द को कम कर देना चोटा कर देना कम करना या छोटा कर देना क्या कहलाता है समास कहलाता है जैसे की मैंने आपको एक statement दिया कि राजा का पुत्र तो इसका समास क्या हो जाएगा इसका समास हो जाएगा राजपुत्र देखो कितना बड़ा statement था राजा का पुत्र और उसको हमने एक छोटे से बड़ में लिख दिया राजपुत्र तो ऐसे ही चीज़ को हम क्या बोलते हैं समास बोलते हैं तो समास की कितने बेद होते हैं समास की 6 बेद होते हैं कोश्चन दो एक तालीस हजार वाली वैकेसी में यूपी प्लिस में डिट्टो पूछा गया है सीधा सीधा की समास की कितने बेद होते हैं उप्शन में 6 था जिस बच्चे ने राइट किया हुआ आज उनों प्री कर रहे होंगे तो कोश्चन यहां से सीधा भी पूछ लिया जाता है समास के कितने बेद होते हैं 6 बेद होते हैं कौन-कौन से देख लेते हैं पहला द्वन्द समास जो की सबसे सरल है दूसरा है आपका दिगू समास दिगू समास तीजव्रह है आपका ले देख करमधार म्दार करमधार की छोत्सा ले जहां है ऐसकन आपका बहु विर्यों waiting ओं हऺं आ का पांश्वा ले लेते हैं आभवे बहु होsungौन interrupt अब ये भाव समास, ठीक है, छटा ले लेते हैं हम आपका, जो कि समसे बड़ा समास है, इसको में लाश्ट में पढ़ेंगे, तत्पुरुष, तत्पुरु समास, तत्पुरु समास, तो दोस्तों आईए अब सेसन को आगे बढ़ाते हैं, क्या होता है दोंद समास, क्या होता है करमधारिय, क्या होता है बहुवीदिय, उमीद करता हूँ कि अगर जो आज आपने ये पूरा लेक्शर पूरा कम्प्लीट कर लिया, तो सीज की गारंटी मैं लेता हूं आपके पेपर में यू भी प्लिस का हो या किसी भी कोई भी इस्टेट एक्जाम हो जिसमें कि आपका हिंदी पूछा जाता हो एक से दो कुश्चन समास से बनते हैं तो आज इस लेक्चर में आप प्रण लेके बैठें कि हमको अपने दो नंब से ले एक उड़ चीज इसमें आगी तक पर यह सिंपल सिंपल चीजें चल रही थी अगर जो फेपर में आपसे पूछ लेता है उद्धरन देके एक्जमपल देके पूछता है कि इसमें कौन सा समास है आप लोग आसानी से उसको अटेम्ट कर पाते हैं और राइट आपसर लगा सकते हैं उसका पर अगर जो थोड़ा सा एक्जामिन ने आपको ढीप उसा दिया थूड़ा कुष्ण दीप पूछ लिया तो आपका रहता फेल गया जैसे की समास में क्या होते है दो पढ़ा होते है एक होता है पूरवपन पूरवपन और एक होता है उत्तरपन तो प या पहला प्रद प्रदान होता है, दूसरा के उपर आश्रित होता है, या दोनों में से कोई सा नहीं होता, कोई तीसरा प्रदान होता है, जब आपसे ऐसे कोश्चन पूछ लिया जाएगा, बोल देगा कि बताइए निम्न में से कौन से समास का उत्तर प्रद प्रदान होता ह तो आप घूम जाओगे और अच्छे से कुश्चन को अटेम्ट नहीं कर पाओगे तो आज के लेक्चर में मैं आपको हर एक चीज छोटी से छोटी चीज सिखाऊंगा और आपको आपकी वड़ती दिला कर रहूंगा अब की बार तो पूरफपद पूरफपद मतलब पहले वाला अब बात करते हैं दॉंद्व समाज करesian की हम डैविनेशन में लिखेंगे दूंद्व वह समाज होते हैं जिसमें जिसमें दोनों प्रिधान होते हैं प्रिधान का एक मेन आदमी होता है ना तो ऐसे ही समास के अंदर दो पद होते हैं उन पद में प्रधान कुंसा है मजबूत कुंसा है उसी को बोले के प्रधान पद ठीक है तो द्वन्द समास में क्या है दोनों ही अपने आपे में प्रधान हैं दोनों ही ताकतवल हैं जैसे एक्जंबल ल तो हमों वह कुंसा होता है दूत समास होता है एक जापल देख लेतं है जिए से भाई-बैन या भाई-बैन तो माता-पिता माता-पिता शुक दुख जितने भी ऐसे सब्द मिलते हैं उनने को सा समास होता है उनने होता है आपका दुर्थ समास और इनमें एक विवकति कि भी होता है जो यह यह चिंद दिख रहा है ऐसे वाला जहां भी जिस भी आपको 99% केजिज में जहां भी आपको यह बीच वाला ऐसा रिलेशन दिखे वहां जी आप आप पीच के कुन सा सर्मास लगाओगे बंद समास लगाओगे और मैंने बताई दिया पदवाला जो कांता की पूरा प्रदान है तो इसके लिए भी आपको आपको ओड़िकत नी होगी इसमें को ऑग ही ऍटनों ही पध्रदान होते हैं रहें भाई ही अपने आपर अश्तिल पुरूरत्त यह निया आर्थ को पीच में तो गग आपको नहीं टूर लीखाननी बीस्राइश सकता है इनके बीच में जाए म समास दोस्तों दिगु समास भी बहुत आसान समास है और आज मैं आपको फिर से बार-बार ये चीज़े बता रहा हूं कि अगर जो आज आपके आपको पूरा कर लिया तो आज के बाद आपको समास में कभी दिक्कत नहीं आएगी चाहे हिंदी के और किसी चेप्टर में आपक जिस भी समास के अंदर क्या आजाए मतलब की पहला पद संख्या वाची या संख्या वाची तो पहला पद उत्तर पद प्रधान हो प्रधान हो हो वह आँन्थ मीज़ के लगा दिये दीगूसमाश एक्जाम्फम बताते है हम आपको दीगूसमाश के क्या का हो सकते है जैसे की एक्जाम्बन लिया मैंने चो राहा क्या है चो राहा देखो चो राहा मतलब भी जहां पर चार सड़के ये चार रहा का राहा आकर मिलते हैं तो इसको क्या मतलते हैं शार róż přताउ का मिलना मतलब कि आगे संख्याव गई चार रहा इंपेक्ट किसके ओपर जा राम है चार का इंपेक्ट रहा क Online कोण उत्तर पद पर दहान हुआ तो समझ में आ गया चोरहा तिरहा यह जितने भी आपके जिस भी समास के आगए आपको संख्या लगी मिल जाए और उत्तर पद पर दहान हो जाए वहां जीगे आपका दिगू समास होगा आप मीछ कर लगा दीजिएगा करमधाले समास में पहला पद क्या हो इसकी परिवासा लिखेंगे हम पहला पद विसेशन हो क्या हो विसेशन अब बात विसेशन पर आगई है तो आगे जभी बढ़ेंगे पहले विसेशन को पता कर लें, विसेशन क्या होता है, वे सब्द जो संग्या और सरणाम की विसेशन कहते हैं, उन सब्दों क्या कहते हैं, विसेशन कहते हैं, तो पता चलिए विसेशन क्या है, वे सब्द जो संग्या और सरणाम की विसेशन कहते हैं, विसेशन कहते हैं, जै विसेश्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट विसमें और सोगा है यह था अब कर्म्धारिर अब बात करते हैं इसके एक्जंपल कीß हो एक्जंपल कीजिसे हों केसे ? तो एक्जंपल मैं इसके जहिसे नील कंट , क्या ? नील कंट , नील MPa में अपकोन सा समास होगा ? करमदार 것이 comas तोब ऐसी गाई जो कि नीली है तो किसकी विसेस ना मता ही ज़िए गाई की और विसेस्टी किया है रिम पॉसेस ने दखाय कि यह आपका किस आएगा करन दखाने सोफ़ायां और sensitive तो दोस्तों वहुविरिय है तो गाई को पर लिए उत्तरपद पृद्ःफानी हो। और कोई तीसरा पद अकर पृद्ःफानी बन जाए कि या तीसरा सब्ध प्रधान बनता हो। उस समास को क्या कहいます कहाईगे तो इस परियांस मिर्शा निक रिए भात है कि हैना कि पहला थी पहला पद ustapod में कोई भी प्रधान ना हो पहला पस और उत्रपत में कोई भी प्रधान ना हो अन्य तीसरा हो अन्य तीसरा हो तो ऐसे समास को हम क्या कहेंगे बहु विलिया समास कहेंगे यह जो समास है यह आपके समासों की जन्री कह सकते हैं बहु विया समस को, जैसे की बात करेगे, आप बहु विया समस की, तो जैसे एक जबंबल लेगे, क्यूंकि एक्जबंबल से ही समझ आएक ह communicating करें, पीताउंबर या, पीताउंबर, पीला है अमबर जिसका अरथार, इस समस को define करने कि तीञे हैं, जब आपके सब्द को लेकर, जब आपको सब्द को लेकर आपके दिमाग में इमेज बनने लगे पीत अंबर पीला है अंबर जिसका अर्था विश्णु भगवान तो एक तीसरे आदमी का चैन हुआ ना लगा वजफ़ो है इसे समाघ को क्या ऐए जैसे नील कंट क्या नील कंथ दोस्तों यह कोगे आप क्यों पागल बना रहे हो अब ही तो नीलगण्ठ आपने हैं करंधारिय समास भाफ सास भी ए और पूछा है कि पीत अमबर या नीलगण्ठ में कौन सा समास हैं तो बहुं भाt हो कि मेरें की देता on कि कि आपका नंबर कोई नीगाटेगा क्यूंकि यह सरवे sirva हैं यह समसे बड़ा समास कौन हैं वह समास है नील कन चैजा अब बात करण है पांच विक ही कर अब भाव समास तो अव्यमा ws होते हैं फूरब ये विक्स हो अपनी दिर सेके अब्ञार ले और अगला संथ होता है जो पहले पूरबबाला पद होता है है वह क्या होता है मतलबु की ए vite cara हो सके यह कुछ fix word है यह कुछ fix word है जैते किसी भी किसी समास के आगे आपको यतहा मिल जाए पृतिम जाए औरkte आ अ मिल जाये यह कुछ fix वर्ड है जिस भी सब समास के आगे बिलेंगे आपको वहां अव्वभाव समास वोगा जैसे maximize यह था सकति यह रीकत्त कि इचैनल साथ यथा सकती में इसंस यह था सकती कि प्रति दिंखा वह दिनन भर कभी कभी तो यह जिटन आते में इसे वर्ड याराते हैं सम्झ में आ जाता है कि जिसका विकार मी कभीं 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 क्या क्या विकार रहोगा तो यहाद कि Marx आते अप बाताले अंशे तो इसको कर देता सब दो क्योंéqu का प्रिप Ross समास कून ça तत पूर्स गर por schedules समास क्हा हुआ कि जैंस तदि हो तपर्श माथ नदेखर्व से इसमें पहला पदा पहला पद कि सहयां पद होता है और जो बदा कि होता है आपका प्रदाद होता हम फूरे पद मेघन दों निया और जो उत्तर पद होता है बाद वागा वो फ्रदान पद होता है ठीक है कोश्चन सीधे सीधे पूछ लेगा एक्जाम में आपसे कि ऑप्शन में देदेगा तत्पुरु समास और सीधा पूछेगा कि किस समास का पूरा पद सहाइख पद होता है कि एक मतर ऐसा समास है जिसका पूरा पद साहिवपद के रूप में काम करता है त veg," तो आप पूरской पद करें का लगा देना है?G cukane तप्रु समास पक्रीन समास लिगाना है तो तnos खुआ समास में अदर जाकर आर सात समास आ जाते हैं जो की एक कारक अपने कारक, अभी मैं अग्ली क्लास में आपको कारक ही बढ़नेवाला हूँ, अगर अगर पहले कारक पड़ लिया होता, तम समास पढ़ते तो और ज्यादा अच्छा होता, पर चलब कोई नहीं मैं को सिस्थ करूँगा, कि अभी भी आपको बहुत अच्छे यह दिए यह का निए चिन मतलब की जो कारते हैं हैं इनको याद करेंगे हम पैसे लिख लेते हैं आप पैरले लिखने करता कार्त का चिंद क्या होता है करता ने करम को करण से तंस्हें यह संफ्रद्ाट के लिए अपादान करता ने करम को करण से संप्रदान के लिए अपादान से अपादान से या अलग करता ने करम को करण से संप्रदान के लिए अपादान से या अलग संबंध संबंद का के ना ने नी करताने करम को करण से संप्रतान के लिए अपादान से अलग संबंद का के ना ने नी आगे बता अधिकर्ण या अधिकर्ण के उपर के उपर एक साथ लेंगे इसको के उपर के अलग नहीं है तो के ऊपर ठीक है एक दो तीन चार पॉंच छे साथ हो के साथ हम मेरे साथ दो रहाएं करता ने करम को करण से संपर्दान के लिए अपादान से या अलग होना संबंद का के ना ने नी अधिकरण के ऊपर एक्जाम्म लेंकर दो से समझेंगे इसको जैसे कूर लेके हम राजा का पुत्र देखिए इसमें आपको जो जोडने वाला कारचिन है वह क्या दिख सब्सक्राइब करें और चैनल को सब्सक्राइब करें थाइब करें और चैनल को सब्सक्राइब करें